नमस्कार मैं इक्ता शर्मा और आप दिखरें न्यूज लाइफ सीलिंग के विरोध में सील हुई दिल्ली दुकानों पर लटके ताले दिल्ली में चल रही सीलिंग के विरोध में साथ लाग से अधिक दुकाने बंध हैं कुछ कारोबारी संगटनों ने दो दिन और कुछ ने तीन दिन की बंधी की गोशना की है जबकि कई बाजारों ने सांकेतिक विरोध दर्ज कराते हुए केवल एक दिन शुकरवार को बाजार बन रखने का एलान किया है वेपारी जगे जगे प्रदर्शन भी कर रहे हैं Confederation of All India Traders के नेता प्रवीन खंडेलवाल का कहना है कि सीलिंग के चलते वेपारियों को बहुत नुक्सान हो रहा है अरुन जेटली ने कहा 70 लाग नई नौकरियां पैदा करेगी सरकार वित्मंद्री अरुन जेटली का कहना है कि सरकार करीब 70 लाग नई नौकरियां स्रजित करेगी Standard deduction scheme को दबारा लाया गया है इस scheme के मताबिक नौकरिपेशा लोगों को ट्रांसपोर्ट और मेडिकल खर्च के मद में Gross salary से 40,000 रुपे घटा कर उस आमन्नी पर tax देना होगा Income tax पर सैस बढ़ाने का भी प्रवदान किया गया है कर कटाती में सुधार से बढ़ सकती है salary वित्मंद्री अरुन जेटली ने वर्ष 2005 में बंध हो चुका माना कटाती नियम फिर से लागू कर दिया है माना जा रहा है कि इससे छोटी आए वाले करदाताओं को थोड़ी राहत मिलेगी माना कटाती विवस्था से वे तनभोगियों के हातों में जादा पैसा पहुँचेगा खर्श दिखाने के बाद भी जिनका income tax कट जाता है उन्हें भी इससे फायदा होगा हाला कि इस नियम से उन्हें लोगों को फायदा होगा जिनकी आमनी धाई से पांच लाक रुपे के बीच है उत्तब्रदेश को मिलेंगे आठ नए मेडिकल कॉलेज वित्मंत्री अरुन जेटली ने अपने बजट भाशिन में कहा कि हम देश के हर तीन लोग सबा सीटों के मद्धे एक मेडिकल कॉलेज खोलेंगे इस हिसाब से यूपी में करीब 26 मेडिकल कॉलेज मिलने की संभावना है यूपी में लोग सबाकी 80 सीटे हैं और अभी 17 मेडिकल कॉलेज हैं ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि यूपी में करीब 8 और मेडिकल कॉलेज मिल सकते हैं उधर सीएम योगी आदरत्यनाथ ने ट्वीट कर कहा कि 24 में से 8 मेडिकल कॉलेज यूपी को मिलेंगे होगी एक यानवे प्रिंस्पल काउंसलर साइकोलाजिस्ट आधी टेलिफोन से चात्रों की समस्याओं का समयधान करेंगे इसके लिए टोल फ्री नंबर 18-00-11-800-4 जारी किया गया है यह हल्प लाइन एक फर्वरी से 13 अप्रेल तक चलेगी चात्रवे अभिभावक सुबह 8 से रात 10 बजे तक काउंसलर से संपक कर सकते हैं अब रुक करते हमारे सहियोगी शीनागरवाल की तरफ पश्चिम बंगाल उप्चुनाव में बीजेपी के लिए हार में भी जीत पश्चिम बंगाल की उलुबेडिया लोकसभा सीट और नोया पड़ा विधान सभा सीट के लिए हुए उप्चुनाव में तरणमूल कॉंग्रेस ने जीत दर्च की है लेकिन बीजेपी के लिए इस हार में भी जीत साबित हुई है इन दोनों सीटों पर बीजेपी के प्रत्याशी दूसरे नंबर पर रहे हैं यह पार्टी के लिए पश्चिम बंगाल में बड़ी काम्याबी मानी जा रही है पाकिस्तान के सिंद प्रांथ के मंत्री और उनकी पत्नी का गोलियों से चलनी शव मिला पाकिस्तान के सिंद प्रांथ के योजना एवं विकास मंत्री मीर हजर खान बिजरानी और उनकी पत्नी फरीहा रजजाख का गोलियों से चलनी शव कड़ी सुरक्षा वाले उनके डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के आवास में मिला पूर सांसत परिहा पेशे से पत्रकार थी पुलिस के अनुसार गोली नजबीक से मारी गई और कमरा बाहर से बंद कर दिया गया मीर हजर खान बिजरानी प्रांस के साथ केंदर सरकार में भी मंत्री रहे थे विटकोईन जैसी करंसी अब नहीं चलेगी विट मंत्री अरुन जेटली ने कहा है कि क्रिप्टो करंसी विटकोईन लीगल नहीं है और अब सरकार इस पर शिकंजा कसनी की तैयारी कर चुकी है जेटली ने कहा है कि हम क्रिप्टो करंसी को खत्म करने के लिए उचित कदम उठाएंगे और पेमेंट सिस्टम के लिए ब्लॉक्चेन टेकनोलजी के उप्योग को बढ़ावा देंगे हाली में रिज़र्व बैंक और वित मंतराले की तरफ से क्रिप्टो करंसी के जोखिमों को लेकर चेतावनी जारी की गई है दर्बन वंडे में विराट कोली ने सौरव गांगूली के रिकॉर्ड की बराबरी की भार्थी क्रिकेट टीम के कपतान विराज कोली ने दक्षिन अफरीका के खिलाफ डरबन वंडे में शत्किये पारी खेल कर टीम इंडिया के कपतान के रूप में सबसे ज़्यादा वंडे शतक बनाने के सौरफ गाउंगुली के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली दोनों खिलाडियों के ही कप्तान की रूप में 11-11 शतक हैं विराट की 112 रंकी पारी की बदॉलट टीम इंडिया ने दक्षिन अफ्रीका को 6 विकेट से हरा दिया और 6 वंडे मैचों की सीरीज में एक शुण्य की बढ़त बना ली वीरे की वेडिंग का ट्रेलर लॉंच पुलकित समराट अभिनित फिल्म वीरे की वेडिंग का ट्रेलर लॉंच हो गया है और ट्रेलर से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये फिल्म मनुरेंजन से भरपूर होगी इस फिल्म में पुलकित के अलावा जिमी शेरगिल और कृती खरवंदा मुख्य भूमिकाओं में है पुलकित समराट की है फिल्म वीरे की वेडिंग जो मार्च में परदे पर आ रही है जबकी करीना कपूर की फिल्म वीरे दी वेडिंग है जो आगामी जून मां में रिलीज होगी कर फिर हाजिर होंगे नई खबरों के साथ तब तक देखते रहें और सब्सक्राइब करें न्यूज लाइफ